नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं जो वेटरनरी होता है दो वर्ष का पशुपालन डिप्लोमा कोर्स, इसके जो एडमिशन है, काउंसलिंग है, वो कब से स्टार्ट होंगे। तो आपको ये अधिकतर मैक्सिमम कमेंट यही है कि इसके जो काउंसलिंग है वो कब स्टार्ट होगा। आपको पता होगा कि सितंबर स्टार्ट हो चुका है, तो कि इसके काउंसलिंग है वो कब स्टार्ट होंगे, आपके अधिकतर कमेंट आ रहे हैं। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, इसकी ऑफिशियल साइट है W W R A J U V S dot O R G, ये इसकी ऑफिशियल साइट है। अब जैसे आप इस पर यहाँ पे आएंगे तो देखो यहाँ पे आपको जब notification आएगा तो यहाँ पे आपको नज़र आएगा। देखो आप ये आर पी यू टी 2020 आ रहा है, ऐसे ऐसे आ रहा है, तो यहाँ पे ही है वो notification के बारे में आपको पता चलेगा। तो अभी क्या है कि कोई भी notification इसके बारे में नहीं आया है। लास्ट ईयर की बात करें तो लास्ट ईयर है वो सात सितंबर तक ये स्टार्ट हो गया था। अब कई भाइयों के कमेंट आ रहे हैं कि पाँच सितंबर से हो जाएंगे, तीन से हो जाएंगे, दस से हो जाएंगे। तो देखो यार, इसके बारे में अभी तक कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है, तो ऑफिशियल न्यूज़ के बिना मैं कुछ नहीं बता सकता। जैसे ही कोई ऑफिशियल न्यूज़ आएगी उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाएगा। मैंने कॉन्टेक्ट भी किया है उन उनसे यूनिवर्सिटी में, लेकिन उन्होंने नहीं बताया है, वो नहीं बताते हैं। वो यही बोलते हैं कि आप हमारी जो साइट है वो चेक करते रहिए, जैसे ही आएगा आपको वहीं पे मिलेगा, जो भी notification होगा वो ऐसे पहले किसी को नहीं बताते हैं। तो ये था। और कईयों के कमेंट है कि जो हम इंग्लिश मीडियम से हैं, आप वहाँ कॉलेज में जो कोर्स कौन सा होगा, हिंदी में होगा या इंग्लिश में, तो आप कोई सा भी हिंदी या इंग्लिश आप चूज कर सकते हो। जब काउंसलिंग होगी उसमें आपको फिल करना है कि आपका जो मीडियम है वो कौन सा रहेगा, इंग्लिश या हिंदी। इसके अलावा फीस की बात करें तो उसका पहले ही वीडियो डाला हुआ है, लगभग चालीस हज़ार के लगभग रहती है। और बीकानेर वाली की बात आ रही है कि जो बीकानेर मेन कैंपस है उसकी फ़ीस कितनी रहती है, तो देखो उसकी फ़ीस है जनरल वालों के लिए तो सोलह हज़ार थी, जनरल वालों के लिए सोलह हज़ार थी, और जो रिजर्वेशन कैटेगरी है उनके लिए छः से आठ हज़ार रहती है। ये लास्ट ईयर के नियम थे दोस्तों, इस बार पता नहीं क्या उन्होंने रूल्स वो रखे, ये सब उनके ऊपर डिपेंड करता है। जब वो काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो तब ही है वो सब कुछ स्पष्ट हो पाएगा कि इस बार क्या-क्या नियम रहते हैं। चेंज भी कर सकते हैं फीस स्ट्रक्चर जो भी हो, वो सब उनके ऊपर डिपेंड करता है। मैं लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग ही बता रहा हूँ। और लास्ट ईयर है वो सात सात सितंबर को है वो काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी थी लास्ट ईयर। अब इस बार कब करते हैं वो, ये अभी इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं हो, डाउट कंफ्यूजन नहीं रखे। ये इसकी ऑफिशियल साइट है और आपको जैसे ही notification आएगा आपको तुरंत है इसका अपडेट है वो मिल जाएगा। तो इतना ही था, तो आप बिल्कुल फालतू की बातों में भ्रमित नहीं होएगा और आराम से रहिएगा। जैसे ही notification आएगा आपको तुरंत मिल मिल जाएंगे। आप अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें। डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैं बता दूंगा अलग से, जैसे कि जाति प्रमाण पत्र हो गया, मूल निवास हो गया, ये सब, और जो चरित्र सर्टिफिकेट हो गया, स्कूलें खुल चुकी होगी तो आपको पता होगा ये तो मिल रहे होंगे स्कूल में, तो आप अपने ये डॉक्यूमेंट्स बनवा ले, टीसी हो गई, चरित्र सर्टिफिकेट हो गए, ये चरित्र ये स्कूल में मिल जाएंगे। इसके अलावा हेल्थ सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा, तो वो आपको बाद में भी बता दिया जाएगा और आपको टाइम भी मिल जाएगा बनवाने के लिए। लेकिन अभी आप फ्री हो तो आराम से बनवा सकते हो, बाद में आपको टाइम नहीं मिलेगा कि ये इतने जल्दी बन नहीं पाए। तो आप इनमें ट्राई करिए कि अपने डॉक्यूमेंट्स है वो रेडी रखें। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में जो आते हैं वो ई डब्ल्यू एस के सर्टिफिकेट रेडी रखें, जिस भी कैटेगरी में आप आते हो उसके सर्टिफिकेट है वो आप रेडी रखें, जैसे जाति प्रमाण पत्र हो गया, मूल निवास हो गया, आय प्रमाण पत्र हो गया, ये सब आप अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें। तो इतना ही था आज की वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।